आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
This question we have given so that the total energy of a body executing simple harmonic motion is constant. हमें क्या बताना था, शो करना था total energy of a body executing simple harmonic motion is constant. तो हमें पता है जो टोटल एनर्जी होता है किसका समेशन होता है, टोटल एनर्जी इक्वल्स टू लिख सकते हैं kinetic energy plus potential energy. तो ये हमारा हो गया टोटल एनर्जी। इसको हमें शो करना था अगर कोई पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन करेगा तो उसकी जो टोटल एनर्जी होती है क्या होती है, constant होती है। वो हमारा टाइम पे, टाइम के चेंज होने से हमारा टोटल एनर्जी नहीं चेंज होती, या फिर जो हमारा डिस्टेंस है उसके चेंज होने से भी टोटल एनर्जी हमारी constant रहती है। तो यहाँ से हमने मान लिया कि कोई पार्टिकल क्या कर रहा है, लीनियर S.H.M कर रहा है। इसको एग्जांपल से समझेंगे। हमने मान लिया कोई पार्टिकल लीनियर S.H.M कर रहा है और अभी यहाँ पे है, तो ये क्या हो जाएगी, उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन हो जाएगी। इस इक्विलिब्रियम पोजीशन से अगर पार्टिकल S.H.M करेगा तो हमें पता है इस इक्विलिब्रियम या मीन पोजीशन से दोनों तरफ इक्वल डिस्टेंस तक मोशन करता है। यहाँ से मोशन करके कभी यहाँ जाएगा, ठीक, यहाँ से वापस घूम के अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आएगा। तो जहाँ पार्टिकल अपना डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज करता है, ठीक, वो क्या होता है, हमारा एक्सट्रीम पोजीशन कहलाती है। यहाँ से वापस घूम के वो अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आएगा, फिर उतनी डिस्टेंस दूसरी तरफ भी जाएगा। तो एक्सट्रीम पोजीशन पे उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है या फिर देखो यहाँ पे उसकी वेलोसिटी होती है जीरो, ठीक, दोनों एक्सट्रीम पोजीशन पे वेलोसिटी जीरो होगी तभी वो वहाँ से क्या करता है। इससे पहले अगर देखो तो यहाँ पे पार्टिकल मान लेते किसी मोमेंट पे पार्टिकल यहाँ पे था, ठीक, अभी यहाँ पे देखो इसका डिस्प्लेसमेंट हम मान लेते हैं अभी इसके इक्विलिब्रियम पोजीशन से एक्स का हुआ था। अभी किसी मोमेंट में अगर पार्टिकल हमका इक्विलिब्रियम पोजीशन से दूर की तरफ जा रहा था तो बताओ उसका डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा होगा, ठीक, डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा होगा तो उसकी वेलोसिटी घट रही होगी, घट रही होगी, एक ऐसा मोमेंट आएगा कि उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। इससे पहले पार्टिकल इस डायरेक्शन में मोशन कर रहा था, मतलब इक्विलिब्रियम पोजीशन से दूर की तरफ जा रहा था, एक ऐसा मोमेंट आया उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई, वहां से क्या करता है पार्टिकल वापस अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आना स्टार्ट हो जाता है। क्लियर हो गया। तो किसी भी मोमेंट में अगर देखो पार्टिकल क्या करता है, इक्विलिब्रियम पोजीशन से दोनों तरफ इक्वल डिस्टेंस तक लगातार मोशन करता रहे तो हमारा सिंपल हार्मोनिक मोशन बन जाता है। अब देखो ये डिस्प्लेसमेंट हमारा बढ़ रहा होगा, बढ़ रहा होगा, जैसे ही पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो होगी तो वहाँ पे देखो कि पार्टिकल क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट तो हमारा मैक्सिमम हो जाता है। डिस्प्लेसमेंट हमेशा याद रखिए कहाँ से मेजर करते हैं, इक्विलिब्रियम पोजीशन से। तो यहाँ से वापस घूम के पार्टिकल आना स्टार्ट कर देगा, इट मीन्स उसका डिस्प्लेसमेंट घटना लग, घटने लगेगा, ठीक। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, इक्विलिब्रियम पोजीशन और एक्सट्रीम पोजीशन के बीच की जो डिस्टेंस होती है हमारा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है इन S.H.M, इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड। क्लियर हो गया। एम्पलीट्यूड क्या होता है, maximum displacement in S.H.M। हमें पता है कि जैसे एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंचेगा उसके बाद वापस इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आएगा, तो जैसे वापस आएगा तो एक्स की वैल्यू घटनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक। तो इट मीन्स जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा वो क्या होता है, हमारा एम्पलीट्यूड के इक्वल होता है। अब मान लेते किसी मोमेंट पे पार्टिकल का इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट एक्स का हुआ था, यहाँ पे उसकी वेलोसिटी v है, ठीक। अब यहाँ पे उसकी टोटल एनर्जी अगर हम देखें तो टोटल एनर्जी यहाँ पे क्या होती है उसकी हमेशा अगर फाइंड आउट करें तो टोटल एनर्जी अगर देखो उसको हम पहले निकालेंगे। तो टोटल एनर्जी किसका समेशन होता है? Kinetic energy plus potential energy, क्योंकि हमें टोटल एनर्जी के बारे में बात करनी थी। तो पहले यहाँ पे देखो उसकी वेलोसिटी भी है तो काइनेटिक एनर्जी हमारा निकल जाएगा हाफ एम वी स्क्वायर। तो अगर देखो काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है, हाफ, मान लेते जो पार्टिकल S.H.M कर रहा था उसका मास एम है तो वी स्क्वायर, किसी मोमेंट में उसकी वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट एक्स का था उसकी वेलोसिटी we थी। अगर डिस्प्लेसमेंट एक्स का था, पार्टिकल की वेलोसिटी अगर आपसे कोई पूछे तो वी इक्वल्स टू क्या बताएंगे, omega under root A square minus X square. Clear हो गया, ये हमारा उसकी वेलोसिटी हो गई। एक्स डिस्प्लेसमेंट था, ए क्या था हमारा एम्पलीट्यूड, ओमेगा क्या होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक। तो वी की वैल्यू इसमें पुट कर दोगे तो काइनेटिक एनर्जी हमारा आ जाएगा kinetic energy equals to half M V square. V की जगह पे क्या हो जाएगा हमारे पास ओमेगा स्क्वायर इंटू रूट हट जाएगा A square minus X square. Important बात है कि काइनेटिक एनर्जी हम इस पॉइंट पे निकाल रहे हैं, ठीक। मान लेते हैं हमारे पास एक कोई पॉइंट ए था, इस पॉइंट सॉरी ए तो हमने एम्पलीट्यूड ले लिया है, मान लेते कोई पॉइंट पी था, जनरल पॉइंट पी था, जब डिस्प्लेसमेंट एक्स का हुआ था तो पार्टिकल कहाँ पे था, पी पॉइंट पे था, वहाँ पे हम काइनेटिक एनर्जी फाइंड आउट कर रहे हैं। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे देखो काइनेटिक एनर्जी हमारी इतनी हो गई, इसको अगर सॉल्व करोगे तो काइनेटिक एनर्जी इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास half M omega square A square minus half M omega square X square. ये हमारा काइनेटिक एनर्जी हो गया जब डिस्प्लेसमेंट एक्स का था, ठीक। तो किसी मोमेंट में अगर डिस्प्लेसमेंट एक्स का हुआ है तो काइनेटिक एनर्जी अगर कोई पार्टिकल S.H.M करता है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी इतनी हो जाएगी। यहाँ पे जो हमारे पास टर्म है एम क्या है mass of the body, omega क्या होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ए क्या होता है एम्पलीट्यूड, ठीक, एक्स क्या होता है डिस्प्लेसमेंट, जब आप देख पा रहे हैं एक्स का डिस्प्लेसमेंट हुआ उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन से। अब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी देखो, डायरेक्ट उसका फॉर्मूला होता है पोटेंशियल एनर्जी इक्वल्स टू क्या होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। तो अब देखो हाफ के की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास एम ओमेगा स्क्वायर, ठीक, ये हमारा आ गया के इंटू एक्स स्क्वायर। डिस्प्लेसमेंट क्या था हमारे पास एक्स स्क्वायर का, सॉरी एक्स का, तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर। ये हमारा आ गया पोटेंशियल एनर्जी, ठीक, ये हमारा पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन हो गया। अब देख पा रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एक्स स्क्वायर के, ठीक। अब दोनों को जोड़ दोगे तो किसी मोमेंट पे जो हमारे पॉइंट ए था वहाँ पे टोटल एनर्जी आपको मिल जाएगी, काइनेटिक एनर्जी, ठीक, इसको के ही हमने लिया है, kinetic energy plus potential energy, दोनों को ऐड कर दोगे तभी तो आपको टोटल एनर्जी मिलेगी। आप काइनेटिक एनर्जी भी फाइंड आउट कर चुके हैं जब डिस्प्लेसमेंट एक्स का था, और पोटेंशियल एनर्जी भी इस डिस्प्लेसमेंट एक्स पे फाइंड आउट कर चुके हैं। इट मीन्स पॉइंट पी पर आपने काइनेटिक एनर्जी देखा और पॉइंट पी पर आपने पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट कर दिया, दोनों ऐड कर दोगे तो पॉइंट पी पे आपको टोटल एनर्जी मिल जाएगी, ठीक। अब देखो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू कितनी थी, half M omega square A square, ठीक, minus half M omega square into X square plus ये हमारा था पूरा टोटल, ये क्या था हमारे पास काइनेटिक एनर्जी था। अभी हमें पोटेंशियल एनर्जी भी तो ऐड करना है क्योंकि हम टोटल एनर्जी फाइंड आउट कर रहे हैं। पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू आप कैलकुलेट कर चुके हैं half M omega square into X square. एक चीज़ आपको दिखा होगा कि half M omega square into X square cancel हो जाएगा ये दोनों टर्म, तो टोटल एनर्जी देखो उसकी वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास half M omega square into A square. ये हमारा आ गया टोटल एनर्जी। अब आप देख पा रहे हैं कि हमारा टोटल एनर्जी है क्या डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड कर रहा है, नहीं, ये हमारा क्या है इंडिपेंडेंट डिस्प्लेसमेंट पे है।
यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास ये जो टोटल एनर्जी है हमारा इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट है। अब यहाँ पे देखो एक ही वेरिएबल था, वो भी हमारा डिस्प्लेसमेंट था। इस एक्स वाले डिस्प्लेसमेंट पे हमने टोटल एनर्जी फाइंड आउट किया तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, half m omega square a square. अब इस पूरे टर्म में देखो ओमेगा तो हमारा constant होगा, ठीक, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, मास भी constant होगा, एम्पलीट्यूड भी हमारा constant होगा, क्योंकि हमने क्या कहा एम्पलीट्यूड तो नहीं चेंज होगा ना। अगर हम पार्टिकल कहते सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है तो जो इक्विलिब्रियम और एक्सट्रीम पोजीशन के बीच की जो डिस्टेंस थी वो तो थोड़ी ना चेंज होगी। एम्पलीट्यूड हमारा constant है, इट मीन्स कि जो होगा टोटल एनर्जी वो हमारा constant होगा। अब इसका मतलब क्या होता है, अगर हम देखें टोटल एनर्जी हमने क्या कहा constant होगा। आप किसी भी पॉइंट पे बात करो, चाहे वो डिस्प्लेसमेंट एक्स का हो, चाहे वो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे पार्टिकल हो या फिर एक्सट्रीम पोजीशन पे पार्टिकल हो, total energy is always conserve. ठीक, अब मान लेते हैं कि किसी मोमेंट पे पार्टिकल जो डिस्प्लेसमेंट था एक्स का था, यहाँ पे आपने देखा टोटल एनर्जी मान लेते कुछ टी था, ठीक, तो इस डिस्प्लेसमेंट एक्स में जब पार्टिकल था तो टोटल एनर्जी यहाँ पे टी था, तो उतनी ही टोटल एनर्जी हमारा जब पार्टिकल इक्विलिब्रियम पोजीशन पे होगा होगी, जब पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा तब भी उसकी टोटल एनर्जी सेम रहेगी। तो टोटल एनर्जी हमारा नहीं बदलेगा। किसी भी पॉइंट पे बात करते, कोई जरूरी नहीं डिस्प्लेसमेंट एक्स का, मान लेते पार्टिकल यहाँ पे है, कुछ अलग डिस्प्लेसमेंट एक्स डैश का हुआ है, तो टोटल एनर्जी यहाँ भी हमारा constant रहता है, क्योंकि हम देख पा रहे हैं टोटल एनर्जी हमारा डिस्प्लेसमेंट पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है। ठीक, किस पे डिपेंड कर रहा है, एम्पलीट्यूड पे, तो एम्पलीट्यूड तो हमारा constant होगा। इट मीन्स टोटल एनर्जी कोई पार्टिकल अगर S.H.M करता है तो उसके मोशन के किसी भी पाथ पे टोटल एनर्जी क्या होगी, ऑलवेज constant रहेगी। यही हमें तो प्रूव करना था। तो अगर हम ग्राफ बनाएं, ग्राफ किसके बीच में, टोटल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट के बीच में, तो आप देखेंगे हमारे पास जो टोटल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट का कर्व आएगा इस तरह से हो सकता है। ये वाई एक्सिस में हमने ले लिया टोटल एनर्जी, एक्स एक्सिस में हमने ले लिया डिस्प्लेसमेंट, तो टोटल एनर्जी होगा ऑलवेज constant होगा। ठीक, इस तरह से टोटल एनर्जी constant होगा और उसकी जो वैल्यू हो जाएगी अगर देखो तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, half m omega square into a square. Clear, ये हमारा आ गया टोटल एनर्जी। अगर कोई आपसे कहता टोटल एनर्जी और टाइम का ग्राफ बनाइए, तो ये हमने क्या देखा, टोटल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ बनाया, तो टोटल एनर्जी हमारा डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड नहीं कर रहा था। ठीक, आप कहेंगे एम्पलीट्यूड भी तो एक तरह का डिस्प्लेसमेंट है, बट एम्पलीट्यूड तो हमारा constant है। एम्पलीट्यूड आप देख पा रहे हैं कि ये तो फिक्स हो गया ना इक्विलिब्रियम और एक्सट्रीम पोजीशन के बीच की डिस्टेंस, तो इट मीन्स टोटल एनर्जी हमारा हो गया constant. अब यहाँ पे देखो अगर हम कैलकुलेट करते, ग्राफ बनाते टोटल एनर्जी और टाइम के बीच में, टोटल एनर्जी और टाइम के बीच में अगर ग्राफ बनाते तो हमने क्या देखा, किसी भी टाइम पे, किसी भी टाइम पे अगर देखो, मान लेते टी इक्वल्स टू जीरो से पार्टिकल मोशन स्टार्ट किया, यहाँ पे जो टोटल एनर्जी है किसी मोमेंट पे हम कहते हैं कि किसी टी टाइम पे पार्टिकल यहाँ पे पहुंचा है, तो दोनों पार्टिकल पोजीशन पे देखो टोटल एनर्जी तो हमारा सेम है। इट मीन्स कि टोटल एनर्जी भी हमारा constant होगा, टाइम के चेंज होने से टोटल एनर्जी हमारा चेंज नहीं होगा। इट मीन्स ये भी हमारा टोटल एनर्जी का कर्व होगा constant आएगा, और इसकी जो वैल्यू हो जाएगी अगर देखो तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, half m omega square into a square. ठीक, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, टोटल एनर्जी ऑलवेज constant होता है in simple harmonic motion. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।